नमस्कार दोस्त, मेरा नाम रुपेश और आप देख रहे हैं general public seva. दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे mukhyamantri kanya utthan yojana के बारे में। अभी जो दोस्तों 2023 में जो है इसमें ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है, लेकिन इसमें जो है कौन-कौन से स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं कि उन लोगों का पेमेंट आ जाए, सबसे पहले ये आप लोग जान लीजिए। अगर आप लोग भी अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लोग जान लीजिए कि इसमें जो आप कब पास किए हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है बताया गया 2021 स्कॉलरशिप, मतलब पोर्टल भी खोलोगे तो लिंक में भी आपको 2021 दिखेगा, लेकिन 2023 में दोस्तों अप्लाई हो रहा है, तो बहुत भाइयों को कुछ कंफ्यूजिंग है, ठीक है। अगर जिन लोगों को नहीं है कंफ्यूजिंग तो कोई दिक्कत नहीं है, बट इस वीडियो को आप लोग जरूर देख लीजिएगा, हो सकता है आपको प्रॉब्लम आ जाए, ठीक है। तो प्लीज़ इस वीडियो को जरूर देखिएगा आप लोग। सबसे पहले आपको जो है इनका हम नोटिफिकेशन दिखा देते हैं कि जैसे यहाँ पे बताया गया है mukhyamantri kanya utthan yojana के अंतर्गत जो है बिहार के जितने भी वगैरह वगैरह, जी तो पुरानी बात है। यहाँ पे सबसे पहले ये समझ लीजिए कि इनमें जो है अप्लाई कौन-कौन कर सकते हैं, ठीक है। इसमें जो है स्नातक उत्तीर्ण का मतलब स्नातक उत्तीर्ण जो मतलब graduation पास कर ली है वो जो है उनका डेट कब से, मतलब एक चार दो हज़ार इक्कीस से लेकर के और इकतीस तीन हज़ार दो, इकतीस तीन दो हज़ार तेईस के बीच जिन स्टूडेंट का रिजल्ट आया है वो स्टूडेंट जो है इसमें फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जिनका दो हज़ार एक, जो 2021 में फाइनल ईयर का क्लियर हो गया, जिसका 2022 में फाइनल ईयर क्लियर हो गया, मतलब फाइनल ईयर क्लियर हो गया 2022 में, और 2023 में 31 मार्च से पहले जिनका क्लियर हो गया है graduation, जो लड़की है वो लड़की जो है अप्लाई कर सकती है, ठीक है। अब इसमें जो कंफ्यूजिंग ये होगा फर्स्ट और सेकंड, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहेंगे इसमें जो आप फर्स्ट और सेकंड दोनों का मतलब दोनों अप्लाई करेंगे और दोनों का हो भी रहा है, ठीक है। अब इनका जो है आवेदन का लास्ट तिथि जो रखा गया वो 30/9/2023 तक रखा गया। अभी जो दोस्तों साइट जो है बिल्कुल क्लियर है, फ्री है, किसी प्रकार का कोई झोल झाल नहीं है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए यहाँ पे लिंक दिया गया है मेगा शॉप डॉट बिहार वगैरह वगैरह प्लस माइनस जो भी है, इस, इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने डाल दिया। जैसे आप लिंक पर क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आप यहाँ पर पहुंच जाओगे। यहाँ पे पहुंच जाने के बाद आपको सिंपल से यहाँ पे चार गो बॉक्स है, चारों पे टिक कर देना है। यहाँ पे पहले बताया गया है आप जो वो बैंक डालिएगा, मतलब आपका जो है आधार एनपीसीआई बैंक में जो आपका पैसा जाएगा वो आप यहाँ पे क्लियर बताया गया, ठीक है। उसके बाद जो है इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो आप लोग को यहाँ पे जो है किस प्रकार का मतलब कैसे कैसे क्या चीज़ फिल करना होगा थोड़ा ध्यान से दोस्त समझ लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे जो है आप लोग को सेलेक्ट यूनिवर्सिटी पूछा गया, यूनिवर्सिटी अपना डालेंगे, university registration number, roll number डालेंगे, मार्कशीट नंबर डालेंगे, फादर नेम डालेंगे और यहाँ पे जो है अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। गेट डिटेल्स पर क्लिक करेंगे, कैंडिडेट का नाम जो होगा वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अब हम आपको समझाते हैं ये चीज़ कि इसमें जो आप लोग को कैसे कैसे डालना है। यूनिवर्सिटी जो भी होगा वो आप डालोगे यहाँ पे, यूनिवर्सिटी डाल देने के बाद जो है अब जहाँ पे देख सकते हो आप यूनिवर्सिटी मतलब रजिस्ट्रेशन नंबर मांगा जा रहा है, अपना मार्कशीट पे आइएगा, ठीक है। इस साइड में जो आप देख सकते हो रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा हुआ है, यहाँ से आप लोग को रजिस्ट्रेशन नंबर, ये रजिस्ट्रेशन नंबर उठाना है और मार्कशीट में जो नंबर उठाना है, मार्कशीट का नंबर वो ये वाला उठाना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो U M I S dash है, ए है, उसके बाद फिर डैश है, फिर अक्षर में लिखा हुआ है। तो जो अक्षर में लिखा हुआ है उसको केवल उठा करके आप लोगों को डालना है, डैश ए वगैरह, उसके बाद अंक इधर जितना भी है उसको कुछ नहीं डालना है, केवल नंबर वाला जो अंक होगा 2 3 4 5 वाला उसको टोटल उठा करके डाल देना है। फादर नाम को, फादर नेम को यहीं से कॉपी करके डाल सकते हो, ठीक है।
ये चीज़ हो गया। अब आपका बच जाता है इधर डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ जो अपना मैट्रिक के मार्कशीट पर देख लेंगे आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, वो आप यहाँ पे डालेंगे। अगर आप लोग का आधार कार्ड से डेट ऑफ बर्थ मैच हो, मतलब मिसमैच हो रहा होगा, सर्टिफिकेट और आधार से मिसमैच हो रहा है, तो आपका जो है अप्लाई नहीं होगा। आप पहले सुधार कर लीजिए, ठीक है। आप ये मत सोच लीजिएगा कि मेरा सर्टिफिकेट पर सब कुछ ठीक है अप्लाई हम कर लेंगे, नहीं। आधार भी आपका यहाँ पे देख सकते हो, आधार भी जो है आपको मैंडेटरी है कि आधार भी आपको यहाँ पे वेरीफाई करवाना पड़ेगा। हम आपको दिखाते हैं। दोस्तों सबमिट पर क्लिक करोगे आपका जो है कैंडिडेट का नाम यहाँ पर आ जाएगा और ये बटन हट करके यहाँ पे आ जाएगा प्रोसीड का बटन, ठीक है। जब नाम आ जाएगा तो समझिए यहाँ पे जो आप ठीक ठीक जानकारी को डाल दिए हैं। अब उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड पर आपको क्लिक कर देना है। अब उसके बाद जो आपको आगे का जानकारी आपको दिखाते हैं, प्रोसीड पर आप क्लिक कर दोगे इस प्रकार का जो है आ जाएगा आपको। डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर देना है, उसके बाद यहाँ पे आपको ब्लॉक सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपका आधार कार्ड पे जो नाम होगा वो आप यहाँ पे डालेंगे। जेंडर जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे ओनली फॉर जो है फीमेल ही आने वाला है, ठीक है। तो फीमेल आप यहाँ सेलेक्ट करोगे, आधार नंबर डालोगे यहाँ पे, आधार कार्ड पे जो डेट ऑफ बर्थ होगा वो आप यहाँ पे डालोगे, आधार यहाँ पे वेरीफाई पर क्लिक कर दोगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो अगर आपका आधार का डेट ऑफ बर्थ जो है आपके सर्टिफिकेट से मैच नहीं किया, ठीक है, तो इस कंडीशन में यहाँ से आप आगे प्रोसेस नहीं कर पाओगे। होगा क्या, अगर मान लिया जाए जो आधार कार्ड पे है वो डालोगे तो यहाँ पे एरर देगा कि सर्टिफिकेट से मैच नहीं कर रहा है। अब जो है सर्टिफिकेट के अनुसार से यहाँ पे डालोगे तो आधार कार्ड ही वेरीफाई नहीं होगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर के अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको जो है आधार का डेट ऑफ बर्थ और सर्टिफिकेट का डेट ऑफ बर्थ मैच होना ही चाहिए, ठीक है। ये चीज़ आप यहाँ पे डाल करके वेरीफाई पे कर, क्लिक करोगे तो आप लोग का कुछ इस प्रकार का आधार कार्ड जो वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब फिर से आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देना है, ठीक है। यहाँ पे मोबाइल नंबर डालोगे, गेट ओटीपी पर, जनरेट ओटीपी पर क्लिक करोगे, आपके फोन पे ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी डाल करके वेरीफाई कर दोगे तो इस प्रकार का आप लोगों को इंटरफेस दिखेगा, ठीक है। फिर से उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी आप लोग को डालना है। ईमेल आईडी डालने के बाद जनरेट ओटीपी, ईमेल का ओटीपी जो है आपको दोबारा वेरीफाई कर लेना है, ठीक है। अब उसके बाद आपको यहाँ पे जो है बैंक का जानकारी जो वो फिल करना पड़ेगा। किस प्रकार से फिल करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको आईएफएससी कोड आप लोग को डाल देना बैंक का। उसके बाद ऑटोमेटिक इसमें जो है बैंक का नाम आ जाएगा, अकाउंट नंबर आप डालोगे, दोबारा फिर से वही अकाउंट नंबर आप यहाँ पे डाल दोगे, ठीक है। अब उसके बाद जो है यहाँ पे आप लोग को बताते हैं डायरेक्ट करके ही, यहाँ पे देखिएगा आप लोग जो है निवास का मतलब जानकारी जो वो मांगा गया है निवास प्रमाण पत्र का। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आएगा, इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। निवास प्रमाण पत्र आपका जब इश्यू हुआ होगा, मतलब जब का रिलीज हुआ उसका देख लीजिएगा कौन सा ईयर में आपका बना है, बीस इक्कीस बाईस। लेकिन दोस्तों कोशिश कीजिएगा बाईस तेईस का ही डालिएगा आप लोग, ठीक है। सपोज मान लीजिए मेरा जो है वो बाईस का है, ठीक है। तो अब उसके बाद यहाँ पे जो है उसका नंबर डाल देना पड़ेगा आप लोगों को, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए अगर एक निवास आपको पहले हम निकालते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। जैसे दोस्तों ये मेरा जो है निवास प्रमाण पत्र है, ठीक है। निवास प्रमाण पत्र ये मेरा हो गया। अब देखिए यहाँ पे जो ये नंबर लिखा हुआ है बी आर सी सी, उसके बाद 2023 और उसके बाद यहाँ पे अलग से फिर नंबर लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको वहाँ पे जो डालना है केवल यहाँ ये वाला अंक जो है, ये वाला अंक आपको यहाँ पर डालना है इस वाले कॉलम में, ठीक है। यहाँ पर जो आपको पता है केवल वही अंक डालिएगा। उसके बाद बी आर सी सी और ए आर आपका ऑलरेडी आप ये डाल दिए। अब जो नंबर बचा है केवल वैल्यू वाला वो आप यहाँ पर डालेंगे।
अब इश्यू डेट पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से डेट को सेलेक्ट कर लेंगे, कौन सा डेट, जिस डेट में आपका निवास बना है इस डेट यहाँ पे लिखा रहेगा ऊपर में दिनांक, फोटो के ऊपर में आपका डेट लिखा रहेगा कब इश्यू हुआ है। ये डेट आप यहाँ पे इस वाले कॉलम में सेलेक्ट करके डाल देंगे। ईयर मान लीजिए 2023 है, ठीक है, मान लीजिए जून जुलाई जो भी है हम यहाँ पे डाल दिए, इस प्रकार से डालना है। और यहाँ पे आपको बता दिए क्या चीज़ डालना है, निवास का लास्ट का नंबर जो डालना है। अब यहाँ पे आपको ये वाला कोड डाल देना है। कोड डाल देने के बाद सिंपल से आप लोग यहाँ पर फाइनलाइज पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ से हम फाइनलाइज पर क्लिक कर देते हैं। अब जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। आपको इसको जानकारी को सही तरीका से चेक कर लीजिएगा आप लोग। इसमें अगर आपको कुछ गलती लग रहा होगा तो बैक कीजिएगा, अदरवाइज आप लोग को सीधा रजिस्टर पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप दोस्तों रजिस्टर पर क्लिक करोगे आपका रजिस्ट्रेशन जो बता देगा कुछ इस प्रकार का एड रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली ओके पर आप लोग क्लिक करिएगा और आप लोग का रिसीविंग जो है कुछ इस प्रकार का जनरेट जो कि हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार का रिसीविंग जनरेट हो जाएगा तो आप लोग को जो है इनको जो है नीचे कीजिएगा। नीचे करने के बाद आपको यहाँ पे जो है प्रिंट का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। सिंपल से आप लोग को प्रिंट करके इनको रख लेना है, ठीक है। आपका रजिस्ट्रेशन दोस्तों वो सक्सेसफुली हो चुका है, इनको हम प्रिंट आउट निकाल लेते हैं। अब दोस्तों आप लोग को सिंपल सा क्या करना है कि वेट करना है दो, दो दिन, चार दिन, पाँच दिन या एक हफ्ता, दस दिन, ठीक है। उसके बाद आप लोग का यूजर आईडी जो कि पासवर्ड आपके फ़ोन नंबर पे आ जाएगा। आपको आप जो रिसीविंग निकाले हो उस पर भी अगर आप उसको पढ़ोगे तो आपको वहाँ पे बताया जाएगा, ठीक है। अब क्या करना है, जब आपका यूजर आईडी पासवर्ड आ जाएगा फिर से आपको यहाँ पे यूजर आईडी पासवर्ड और कैप्चा डाल करके लॉगिन करके आपको फाइनलाइज जो है लास्ट में करना पड़ेगा। अभी आप लोग का रजिस्ट्रेशन केवल हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों ये जानकारी आप लोग को कैसा लगा, अगर आप लोग को जो है अप्लाई करने में किसी प्रकार का समस्या आए तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बोल सकते हैं, जहां तक हो पाएगा हम आप लोग का हेल्प कर देंगे और बता देंगे, ठीक। दोस्तों इस वीडियो को शेयर आप लोग जरूर कर दीजिएगा ताकि और भी लोग जो है इनको देख करके अप्लाई कर पाए। किसी प्रकार कोई समस्या है तो कमेंट कीजिएगा, जहां तक हो पाएगा हम आप लोग को बता ही देंगे। हमारा सोशल मीडिया का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है, जाकर के आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, फॉलो कर लीजिएगा। इस वीडियो को करते एंड अपना पूरा वीडियो को वॉच किया हो तो वीडियो देखने आपका तहे तहे दिल से धन्यवाद। मिलते हैं मेरे प्यारे दोस्त किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।